Hello student, welcome to the channel Samet classes. आज इस वीडियो में CBSE द्वारा जारी किए गए नए गाइडलाइंस के बारे में जो syllabus से रिलेटेड है के बारे में हम लोग जानेंगे। बेसिकली CBSE ने कोविड नाइन्टीन की वजह से अपने न्यू एकेडमिक ईयर 2020-21 के लिए syllabus को रिड्यूस किया है। तो ये रिडक्शन कैसा है? बेसिकली आप देखिएगा तो 2019-20 का जो syllabus था उसी syllabus को रिड्यूस किया गया है। कितना रिड्यूस किया गया है? 30% रिड्यूस किया गया है। पहले syllabus 100% अगर मान लेंगे तो 30% हटाने के बाद कितना बचेगा? 70%। तो ये 30% रिडक्शन ऐसा नहीं है कि किसी एक चैप्टर या दो चैप्टर को हटा करके किया गया है, बल्कि प्रत्येक चैप्टर से कुछ ना कुछ पोर्शंस हटाया है। हम लोग इस वीडियो के थ्रू जानने का कोशिश करेंगे कि कौन-कौन सा पोर्शंस को हटाया गया है और कौन-कौन सा पोर्शन अभी भी एज it is है। पूरे एनसीईआरटी में जो हम लोग का Mathematics का है उसमें बहुत सारे टॉपिक्स हैं। तो सबसे पहला टॉपिक है रियल नंबर। तो रियल नंबर पर अगर आप फोकस करेंगे तो पाएंगे कि CBSE ने यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिदम को या लेमा को हटा दिया है। कहने का मतलब थ्योरम नंबर 1.1 ख़त्म हो गया है। तो इसके ख़त्म होने की वजह से आपके एग्जाम्पल्स 1, 2, 3, 4 ख़त्म हो जाएंगे और उसके साथ ही एक्सरसाइज 1.1 भी ख़त्म हो जाएगा। इसमें हम लोग करते क्या थे, एचसीएफ निकालते थे with the help of Euclid division lemma और प्रॉपर्टीज़ ऑफ नंबर्स को चेक करते थे। तो ये दोनों पोर्शन रिमूव हो जाने के कारण, कारण अब आपके पास क्या बचा, एक्सरसाइज 1.2, 1.3, 1.4 और थ्योरम नंबर 1.2 से लेकर के 1.7 तक। तो इन सभी थ्योरम्स के मदद से आपको जो सब्जेक्ट करना है उसमें क्या-क्या करना है, पहले प्राइम और composite number fundamental theorem of arithmetics के थ्रू करना है, जिसमें हम लोग एचसीएफ और एलसीएम फिर से निकालेंगे। दूसरा एक्सरसाइज 1.23 में जो है आपको, अ, इरैशनलिटी ऑफ नंबर्स प्रूव करना है और एक्सरसाइज 1.4 में थ्योरम नंबर 1.5 से लेकर के 1.7 के यूज़ के द्वारा टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग फ्रैक्शंस को चेक करना है। बहुत आसान सा पार्ट बच गया है, जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट था यूक्लिड डिवीजन लेमा, जिसको हटा दिया गया है। तो आपके लिए सुकून की बात है कि पूरा का पूरा एक एक्सरसाइज खत्म हो रहा है, चार एग्जाम्पल्स खत्म हो रहे हैं। नेक्स्ट हम लोग अलजेब्रा पढ़ेंगे। अलजेब्रा में चार चैप्टर है। अ, पहला है पॉलिनोमियल, दूसरा है pair of linear equation in two variables, तीसरा है क्वाड्रेटिक इक्वेशन और चौथा है अर्थमेटिक प्रोग्रेशंस। तो यहाँ पर जो कट किया गया है syllabus को वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप पहले चैप्टर्स को देखिएगा, अलजेब्रा के पहले चैप्टर्स को, यानी कि पॉलिनोमियल्स को, तो पॉलिनोमियल्स में आपका डिवीज़न एल्गोरिदम को हटा दिया गया है और उससे रिलेटेड वर्ड्स प्रॉब्लम्स जो भी होते हैं उनको हटा दिया गया है। तो आप एक्सरसाइज 2.1, 2.2 कीजिएगा, लेकिन 2.3 और 2.4 को आप क्या कीजिएगा, रिमूव कर दीजिएगा, क्योंकि उसमें ही डिवीज़न एल्गोरिदम यूज़ हो रहा है। फिर आती है बात pair of linear equation in two variable का। इसमें स्पष्ट रूप से गाइडलाइन इशू किया गया है कि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन नहीं यूज़ करना है, जबकि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का यूज हम लोग क्लास ट्वेल्थ में करते हैं, फिर भी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन को हटा दिया गया है। कोई बात नहीं है, क्योंकि इससे कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता है overall pair of linear equation in two variable पर। क्यों नहीं पड़ता है, इस बात को समझिए, क्योंकि CBSE जब क्वेश्चन देती है तो वो ये नहीं कहती है कि आपको किस मेथड से बनाना है। तो आप सीखें या नहीं सीखें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि इससे कोई भी प्रॉब्लम रिमूव नहीं हो रहा है, चैप्टर्स का कोई भी प्रॉब्लम्स रिमूव नहीं होगा, बल्कि आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन यूज़ करके कोई सवाल को नहीं बनाना होगा। तो आपके पास तीन मेथड बच गए, या ग्राफिकली बनाइए, या फिर आप सब्स्टिट्यूशन मेथड से बनाइए, या फिर एलिमिनेशन से मेथड से बनाइए। फिर आ जाते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशंस में। क्वाड्रेटिक इक्वेशंस में आप देखिएगा कि वर्ड प्रॉब्लम्स को रिमूव कर दिया गया है, तो इससे बहुत बड़ी राहत है, क्योंकि वर्ड प्रॉब्लम्स को फ्रेम करने में बच्चों को दिक्कत होता था। आपके फेवर में ये काम हुआ है, लेकिन वर्ड प्रॉब्लम कहाँ से नहीं हट रहा है, pair of linear equation in two variable से नहीं हट रहा है। फिर हम लोग बात करते हैं अर्थमेटिक प्रोग्रेशंस का। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में सब कुछ पढ़ना है, सम ऑफ एन टर्म भी पढ़ना है, लेकिन जो एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस है एनसीईआरटी में दिया हुआ है, एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा नहीं है। आप देखिएगा तो एक एग्जाम्पल है 16 नंबर, और उसके अलावा एक्सरसाइज 5.3 के पहले 16 एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल नंबर 16, और 5.3 एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर 15 से लेकर के 20 तक क्वेश्चंस रिमूव हो जा रहे हैं। तो यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपको नहीं हो रहा है। Sum of n term S N is equal to आपको पढ़ना ही पढ़ना है, उसका डेरिवेशन जानना ही जानना है, लेकिन जो एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस आता था वो अब आपके एग्जामिनेशंस में नहीं होगा। तो बहुत विशेष फ़ायदा तो नहीं है, क्योंकि एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन बहुत कम आता था, तो इससे आपको विशेष फ़ायदा तो नहीं है, लेकिन हाँ फ़ायदा है कि एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन का भय आपका ख़त्म हो गया। नेक्स्ट चैप्टर है आपका ट्रायंगल्स। ट्रायंगल्स में आप क्या पढ़ने वाले हैं, सिमिलरिटी पढ़ने वाले हैं। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर थ्योरम नंबर वन सिक्स पॉइंट वन से लेकर के सिक्स पॉइंट नाइन तक थ्योरम है, जिसमें से दो इंपॉर्टेंट थ्योरम्स को हटा दिया गया है, 6.6 को और 6.9 को। अगर 6.6 को हटाइएगा, जो की थ्योरम ये कहता है the ratio of the area of two similar triangle is equal to the square of the ratio of their corresponding sides, तो इस पार्ट को हटाया गया है। इसके कारण एक पूरा एक्सरसाइज जो कि 6.4 है वो हट जा रहा है।
नेक्स्ट थ्योरम है 6.9। 6.9 को अगर आप देखेंगे तो वो कन्वर्स ऑफ पाइथागोरस थ्योरम है। कन्वर्स ऑफ पाइथागोरस थ्योरम ये कहता है कि in a triangle if square of one side is equal to the square of other sum of square of other two sides, then the angle opposite to the first side is right angle. तो इस थ्योरम को लेकर के पर्टिकुलरली कोई एक्सरसाइज नहीं बन रहा है। बेसिकली अगर आप ध्यान से देखेंगे तो 6.7, 6.8 और 6.9 को यूज़ करके एक्सरसाइज 6.5 बन रहा है। तो 6.5 में से कुछ क्वेश्चन रिमूव होगा जिसमें कन्वर्स ऑफ पाइथागोरस थ्योरम को हम लोग यूज़ कर रहे हैं। और ऑप्शनल एक्सरसाइज आपको बनाना ही होगा, वहाँ से सिर्फ वैसा ही क्वेश्चन रिमूव होगा जहाँ पर रेशियो वाला सवाल है, एरिया वाला सिमिलर जो कि हम 6.6 बतला रहे हैं और 6.9 यूज़ हो रहा है। नेक्स्ट चैप्टर आपका है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में आपको डिस्टेंस फार्मूला और, अ, सेक्शन फार्मूला पढ़ना है और एक्सरसाइज 7.1, 7.2 को सॉल्व करना है। लेकिन आप ध्यान से देखेंगे कि एक, अ, एक एक्सरसाइज है 7.4 और 7.3, तो 7.4 में कुछ सवाल तो आप बना ही सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, 4 ये सब बना ही सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 में थोड़ा प्रॉब्लम है क्योंकि वो ट्रायंगल से रिलेटेड है। रिमूव क्या किया गया उसको ध्यान से देखिए। एरिया ऑफ ट्रायंगल्स आपसे नहीं पूछेगा। वैसे भी ये बहुत सा-, आसान सा पोर्शन था जिसको हटाया गया है। इससे विशेष फायदा तो आपको नहीं हो रहा है क्योंकि एरिया ऑफ ट्रायंगल सिर्फ रिमूव हुआ है। इससे एक्सरसाइज 7.3 का 4-5 क्वेश्चन जो है रिमूव हो गया है और कहीं विशेष फायदा नहीं है। 7.4 में कुछ सवाल रिमूव होगा, सब सवाल रिमूव नहीं होगा। ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का सिचुएशंस है। नेक्स्ट है आपका ट्रिगोनोमेट्री। तो ट्रिगोनोमेट्री में सब लिखता है CBSE कि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल फार्मूला यूज नहीं करना है। पेज नंबर 183 और 184 में 90 डिग्री और 0 डिग्री का डेरिवेशन है, वो आपको नहीं जानना है, लेकिन आपको तो वैल्यू याद रखना पड़ेगा क्योंकि वैल्यू तो आप यूज़ कीजिएगा ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियो में। तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल फार्मूला जहाँ जहाँ यूज़ नहीं हो रहा है वो सब करना है और जहाँ यूज़ हो रहा है उसको छोड़ देना है। तो आपको विशेष फायदा नहीं है, आइडेंटिटी आपको यूज़ करना ही करना है। फिर नेक्स्ट है आपका height and distance. Height and distance से कोई रिमूवल नहीं है, वहाँ पर आपको ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियो को यूज़ करते हुए सवाल को बनाना ही बनाना होगा। नेक्स्ट चैप्टर आपका हो गया सर्कल। सर्कल से किसी तरह का डिलीशन नहीं हुआ है। यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट थ्योरम्स हैं जिसको आपको पढ़ना है, बहुत अच्छे से पढ़ना है, और कुछ सवाल बहुत बहुत इंटरेस्टिंग और डिफिकल्ट लेवल के हैं। तो शायद सर्कल को इसलिए बचाया गया है ताकि स्टैंडर्ड के बच्चे को एक अच्छा चैलेंज मिल सके। तो आप सर्कल पर बहुत अच्छा फोकस कीजिए ताकि आपका स्कोर अच्छा हो और मार्क्स आपका कटे नहीं।
नेक्स्ट है आपका कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन पर अगर आप जाएंगे तो दो तरह का कंस्ट्रक्शन हम लोग को करना था, जो कि सिमिलरिटी पर बेस्ड था और सर्कल पर बेस्ड था। तो सिमिलरिटी वाले पोर्शंस को पूरी तरह से रिमूव कर दिया गया है। तो सिमिलरिटी वाला एक्सरसाइज कौन सा है, 11.1 है। 11.1 में दो टाइप का क्वेश्चंस है। एक है क्वेश्चन नंबर 1 जिसमें लाइन को हम लोग क्या करते हैं, किसी पर्टिकुलर रेशियो में डिवाइड करते हैं, तो वो क्वेश्चन अभी भी रहेगा आपका, एग्जाम में आएगा। लेकिन बाकी जो क्वेश्चंस है क्वेश्चन नंबर 2 से लेकर के 7 तक रिमूव हो गया है। तो आपको कितने क्वेश्चंस के फायदे हो गए, 5 क्वेश्चंस यहाँ से रिमूव हो गया। और फिर आपका एक्सरसाइज 11.2 आपको पूरी तरह से करना पड़ेगा, यहाँ पर भी 7 क्वेश्चंस है जो आपको करना है। फिर आ जाता है हम लोगों का मेंसुरेशंस या एरिया रिलेटेड टू सर्कल्स। तो एरिया रिलेटेड टू सर्कल्स में जो सवाल है जिसका रिलेशन 120 डिग्री से है, उस पर्टिकुलर पोर्शंस को आपको नहीं करना है। मतलब आप देखिए एग्जाम्पल नंबर 3 अगर आप देखिएगा एरिया रिलेटेड टू सर्कल में जिसमें 120 डिग्री यूज़ हो रहा है, उसको नहीं करना है। तो इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस और भी होंगे एक्सरसाइज में जिसको आप रिमूव कर सकते हैं। विशेष फ़ायदा नहीं है क्योंकि इसको आप समझ ही लेते हैं, जान ही लेते हैं और कर ही लेते हैं, आसान है। और फिर हम लोग करेंगे सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम को। सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम में फ्रस्टम को हटा दिया गया है, तो यहाँ पर आपको फ़ायदा हो रहा है क्योंकि फ्रस्टम का फार्मूला आप जो कॉम्प्लिकेटेड फार्मूला आपको लगता था वो याद नहीं करना है। कभी-कभी डेरिवेशंस को लेकर के भी सवाल पूछा जा सकता था, वो भी चांसेस अब रिमूव हो गया है। नेक्स्ट आपको पढ़ना है स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी। यहाँ पर थोड़ा सा डिलीशंस है क्योंकि मेथड एक है स्टेप डेविएशन मेथड, इसको हटाया गया है। इसको हटाने से आपको विशेष फ़ायदा नहीं है। यहाँ पर भी pair of linear equation in two variable जैसा कहानी रिपीट हो रहा है, क्योंकि सवाल में कभी भी ये मेंशन करके नहीं आता है कि आपको इस पर्टिकुलर मेथड से बनाना है। आप डायरेक्ट मेथड से बना सकते हैं और फिर एज्यूम्ड मीन मेथड से बना सकते हैं और स्टेप डेविएशन मेथड से बना सकते हैं। तो अब स्टेप डेविएशन मेथड को यूज़ नहीं करना है। नेक्स्ट आपका बच गया ओजाइव। ओजाइव को नहीं करना है, मतलब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ग्राफ अब आपका नहीं आएगा। प्रोबेबिलिटी पार्ट को आपको पूरा पढ़ना है। तो इस तरह से ये Mathematics का syllabus है। क्या-क्या रिमूव हो गया है मैंने आपको बताया। I hope आपको ये वीडियो बहुत मदद करेगा पढ़ने के दौरान और तैयारी करने के दौरान। Till then keep studying, keep learning and keep smiling. Thank you very much.